तो आप सब भी यही सोच रहे होंगे कि lockdown Me Kya कोरोना, lockdown क्यों है? कोरोना की वजह से। और कोरोना क्यों है? ऐसे कुछ सोसाइटी में जो लोग हैं जो कि अपना ध्यान नहीं रखते, अपने अपनों का ध्यान नहीं रखते, अपने परिवार वालों का और सोसाइटी वालों का और अपने आस पड़ोस के और गली मोहल्ले वालों का ध्यान नहीं रखते, जिस वजह से ये वायरस इतना ज़्यादा स्प्रेड हो गया है कि हमें ग्रोसरीज़ के लिए, मेडिसिन्स के लिए, बैंक में से, ए टी एम में से पैसे निकालने के लिए भी सोच समझ के बाहर जाना पड़ रहा है। और हम घर बैठे बोलते ज़रूर है कि lockdown जल्दी ख़त्म करो ना, लेकिन ख़त्म जल्दी होगा कैसे अगर हम घर से बाहर निकलना बंद नहीं करेंगे, बिना कोई काम के अगर घर से नहीं निकलेंगे तो ये ख़त्म हो ही नहीं सकता। अगर हमें इसे ख़त्म करना है तो हमें एकजुट होकर साथ मिलकर इस बीमारी का सामना करना होगा, प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे, सेफ्टी रखनी पड़ेगी, मास्क पहनना पड़ेगा, हाथों को अच्छी तरह हैंड वॉश करना होगा, सैनिटाइज करना होगा, और जब ज़रूरी काम हो तभी बाहर जाएंगे, तभी ये चीज़ उतनी ही ज़्यादा कम होएगी। और सबसे ज़रूरी चीज़ सोशल डिस्टेंसिंग, जिसका मतलब है कि हर एक इंसान के साथ कम से कम एक मीटर का दूरी बनाए रखना, जो कि सबसे ज़रूरी चीज़ है इस वायरस से लड़ने के लिए। और हम वैसे तो कहते हैं कि हम घर में बोर हो रहे हैं, लेकिन हमारे पास करने के लिए बहुत चीज़ें फिर भी हम करते नहीं हैं। चाहे वो हेयर कट करना हो, खाना बनाना सीखना हो, घर का ध्यान रखना हो, क्लीनिंग करना हो, गेम हम खेल सकते हैं, नेटफ्लिक्स चला सकते हैं, पिक्चर देख सकते हैं। अपने परिवार के साथ हमें टाइम स्पेंड करना चाहिए, हमारे बच्चों के साथ हमें खेलना चाहिए। और ख़ासकर सबसे ज़रूरी बात, हमें अपने बड़े बूढ़ों का और बच्चों का सबसे ज़्यादा खास ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि उनकी इम्यूनिटी बहुत वीक होती है और ये कोरोना वायरस जो है ये इम्यूनिटी पे सबसे ज़्यादा अटैक करता है, ट्रिगर करता है, और जिसके लिए विटामिन सी होना बॉडी में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसलिए आप बड़े बूढ़ों का, बच्चों का खासकर ध्यान रखें, अपना खुद ध्यान रखें, प्रिकॉशंस लें, मास्क पहने, हैंड को सैनिटाइज करें, हैंड को वो अच्छी तरह वॉश करें, और जो भी आप घर पे कर सकते हैं रहने के लिए, अपना दिन गुजारने के लिए, वो सारी चीज़ें करिए। घर पे बैठे गेम खेलो ना, घर पे बैठे पबजी रमो ना, घर पे बैठे खाना बनाना सीखो ना, प्लीज़ घर से बाहर मत निकलो ना, घर पे बैठ के अपने बड़े बूढ़ों का, बच्चों का ध्यान रखो ना, और जो भी मन में आए वो करो ना, लेकिन प्लीज़ घर पे रहो ना। Stay safe, stay home.